लॉंग से किया यह एक उपाय बदल देगा आपकी किस्मत दुनिया में कई लोग हैं जो हमेशा परिशानियों से गिरे रहते हैं ऐसे में उन परिशानियों को खत्म करने के लिए सभी जी तोड मेहनत करते हैं वहीं हर पर सभानी का अंत जोतिश में बताया गया है जी हाँ, कई टोटके और उपाये हैं जिन्हें करके आप सभी मुश्किलों से चुटकार अपा सकते हैं आज हम आपको बताने डा रहे हैं आपको कुछ ऐसे उपाया जो आप अपने कीचन में मौजूद लॉंग से भी कर सकते हैं आप सभी इस बात से वाकिफ ही होंगे कि लॉंग का इस्तिमाल हम अपने घर की पूजा पाट के साथ साथ कई अन्य कामों में भी करते हैं ये लॉंग आपके घर की नकारात्मक शक्ती को दूर करने के साथ साथ आपको कई प्रकार के लाब भी दिला सकता हैं जी हाँ इसी के साथ लॉंग के इस्तिमाल से होने वाले फायदों के बारे में हिंदू धर्मशास्त्रों में भी बताया गया हैं और उन्हें आप सभी ने पढ़ा ही होगा ऐसे में आज हम भी आपको इस चमत कारिक लॉंग के उन फायदों के बारे में बताएंगे जिसे आपने पहले कभी नहीं सुना और जाना होगा उपाय कहते हैं शनिवार की शाम को घर के में गेट के पास लॉंग के साथ साथ कपूर मिला कर जलाएं इससे आपके घर में कभी भी नकारात्मक शक्ती का वास नहीं होगा और इसकी राख का छीटा पूरे घर में मारें अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके घर से नकारात्मक शक्ती हमेशा के लिए ही दूर हो जाएंगी इसी के साथ अगर आप से किसी ने उधार लिया है और वापस करने में परिशानी आ रही है तो ऐसे में आप और निमा या फिर अमावस्या के दिन 11 या 21 लॉंग को कपूर के साथ जलाएं और मा लक्ष्मी का ध्यान करते हुए अपनी बातों को कहें कहा दाता है इस उपाये को करने से भी बड़ा लाब होता है इसी के साथ अगर आप कहीं नौकरी के लिए जा रहे हैं तो इंटरव्यू के वक्त आप अपने मूँ हमें दो लॉंग दबा कर जाएं जब वहां पहुंच जाएं तो उसे निकाल कर फेंग दें और मन में भगवा का ध्यान रखते हुए इंटरव्यू दें अगर आप ऐसा करेंगे तो आप को नौकरी मिलने की समभाव ना बढ़ जाएंगी